नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपेश कुमार। आज हम बात करने वाले एसएससी के एक फॉर्म के बारे में। जो एसएससी का फॉर्म ट्वेल्थ लेवल का फॉर्म है वह है स्टेनोग्राफर का। जहां तक इस फॉर्म के बारे में आज हम जानेंगे कि इसमें क्या-क्या सब क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कब से कब तक भर सकते हैं, फ़ी क्या है, एज कितनी होनी चाहिए, इन सब तमाम जानकारी के साथ में ये वीडियो लेकर के आज मैं आया हूँ। चलिए बने रहिए मेरे वीडियो के साथ में और लास्ट तक ये वीडियो को देखें ताकि कंप्लीट जानकारी आपको मिल पाए। चलिए शुरू करते हैं यह वीडियो। सबसे पहले मैं आपको ले जाना चाहूँगा इसकी वेबसाइट पर। इसका वेबसाइट है S S C dot N I C dot in, जहाँ पर मैं आपको यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ कि S S C dot N I C dot in यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ। यह इसका वेबसाइट। जैसे इसको लॉगिन करते हैं आप तो ये आपका होम पेज खुल के आता है। होम पेज खुलने के बाद यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ का टैब है। यहाँ पर आपका जो भी न्यूज़ आती है एसएससी के द्वारा, जो भी रिजल्ट का हो, कोई नया नोटिफिकेशन हो, कुछ भी हो, तो डेट वाइज यहाँ पर वह दिया जाता है। तो सबसे टॉप में आप देख पा रहे हैं स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी एग्जामिनेशन 18, यानी यह उसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है। जस्ट इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। जैसे इसका नोटिफिकेशन ओपन करते हैं उसके लिए हम लोग को यहाँ पर क्लिक करना होता है, क्योंकि यदि हम लोग नोटिफिकेशन डाउनलोड नहीं करेंगे तो उसमें क्या सब टर्म कंडीशंस वगैरह हैं, इन सबसे हम लोग वाकिफ नहीं हो पाते हैं। तो सबसे पहले इस पर क्लिक करना होता है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो हमारा यह नोटिफिकेशन डाउनलोड होने के लिए चलता है और यह डाउनलोड हो गया। यह 57 पेज का नोटिफिकेशन है। आप लोग इसको पेज वाइज भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, या वीडियो पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। और नहीं तो इसका डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक ऑलरेडी दे चुका हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, रख सकते हैं उसको। चलिए, तो मैं जो भी मेन मेन चीज़ें हैं उसके बारे में मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले बात है इसमें कि इसका स्टार्टिंग डेट 22/10/2018 और एंडिंग डेट है 19/11/2018, यानी कि 19 नवंबर तक यह फॉर्म लिया जाएगा शाम के 5 बजे तक। यानी कंप्लीट आपको कर लेनी है 22/10 से 19/11 के बीच आपके अपने इस फॉर्म को भर लेना है। यदि आप नहीं कर पाते हैं तो आपको बाद में परेशानी हो पाएगी। कुछ लोग कहते हैं कि रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं 19 से पहले, पेमेंट हम 20, 22, 25 को कभी करेंगे, ऐसा नहीं है। कंप्लीट फॉर्म आपको 19 तक में भर लेना है, रिसिप्ट भी आपको उस दिन तक निकाल लेनी है। उसके बाद मैं आपको बात कर लूँ इस चीज़ के बारे में कुछ कुछ नई बातें। जो बात क्या है, स्टेनोग्राफर को सी और डी दो ग्रुप में यहाँ पर लिया जा रहा है, सी और डी दोनों में। तो उसमें दोनों के लिए कुछ कुछ अलग अलग कंडीशंस हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि इसमें नागरिकता कहाँ की होनी चाहिए। तो नागरिकता यहाँ पर क्लियर लिखा गया है, citizen of India, Nepal, Bhutan वगैरह का जो भी सिटीज़न है वह इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद एज लिमिटेशन की बात करें तो स्टेनोग्राफर ग्रेड सी के लिए जो है 18 से 30 वर्ष लिखा गया जनरल के लिए, जो कि एक एक दो हज़ार उन्नीस के डेट से मान्य होगा, यानी कि 1 जनवरी 2019 को कम से कम 18 वर्ष और मैक्सिमम 30 वर्ष होनी चाहिए। यह तो जनरल के लिए है और ओबीसी के लिए 3 वर्ष की छूट और एससी एसटी के लिए 5 वर्ष की छूट की प्रावधान है हमारे इंडिया में। इसके अलावा डी की बात यदि करें, स्टेनोग्राफर ग्रेड डी की बात करें तो 18 से 27 साल होना चाहिए आपका 1 जनवरी 19 को ही, सेम डेट में है इसका भी, लेकिन यहाँ पर 30 था और यहाँ पर 27 है ओनली। और जो छूट की जो बात है ओबीसी के लिए 3 साल, एससी एसटी के लिए 5 साल, सेम इस पर भी लागू होना। जस्ट यहाँ पर इसका एक चार्ट है, एक कॉलम बना करके लिखा चुका है यहाँ पर 5 साल 3 साल ऐसे करके, विकलांग लोग के लिए 10 साल और ओबीसी विकलांग के लिए 13 साल और 15 साल ओबीसी सॉरी एससी एसटी विकलांग के लिए 15 साल की छूट की बात इसमें कही जा रही है। <coughs> इसके अलावा इसमें एग्जामिनेशन होनी है, आपको फॉर्म भरने के बाद इसका एडमिट कार्ड आएगा और इसमें एग्जामिनेशन होना है। एग्जामिनेशन पास करने के बाद तो फिर आपका जो स्टेनो का टेस्ट होना है वह होना है। इसके आगे कुछ कुछ और चीज़ें हम लोग जानेंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन 1 जनवरी 2019, यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो भी इसमें ज़रूरी है वह एक जनवरी 2019 तक आपको कंप्लीट करनी है। और वह क्या है कि the candidate must have must have twelfth standard और equivalent examination from recognized board university, यानी कि आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड यानी कि इंटर आपको पास होनी है किसी भी बोर्ड यूनिवर्सिटी जो कि गवर्नमेंट के बोर्ड से, यानी कि 1 जनवरी 2019 तक आपको पास कर लेनी है। उसके बाद how to apply के बारे में यहाँ पर इसका लिंक दिया गया S S C dot N I C dot in, जो कि पहले से मैं आपको दिखा चुका हूँ। इसके लिंक पर जाएंगे, लिंक पर जाने के बाद यहाँ पर अप्लाई का लिंक है, यहाँ पर जाएंगे, या नहीं तो यहाँ पर ये लॉगिन टैब है, यहाँ पर नए यूज़र है तो आप रजिस्टर न्यू करेंगे। यदि ऑलरेडी आप एसएससी का कोई फॉर्म भरे हैं उसके यूज़र आईडी और यहाँ पासवर्ड से आप लॉगिन करके कैप्चा भर के आप लॉगिन करके इस फॉर्म को कर सकते हैं। मैं आपको इसके बारे में नई वीडियो के बारे में नई वीडियो बना करके फिर बता दूंगा, लेकिन आज ओवरव्यू सबसे पहले नोटिफिकेशन के ऊपर। इसके बाद यदि एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो वह हंड्रेड रुपीज़ जो कि एसएससी का अन्य फॉर्म में होता है, सौ रुपये का पेमेंट लगता है जनरल और ओबीसी के लड़कों के लिए। और जहां तक बात करें एससी एसटी या फिर सभी कैटेगरीज के लिए लड़की की और विकलांग लोगों के लिए, सबके लिए ज़ीरो पेमेंट, यानी कि उसका कोई पे नहीं करना होता है बोर्ड को। जो आपको कैफ़े वाले चार्ज अपना ले लेंगे वो एक्सटर्नल चार्ज है, यानी कि बोर्ड उसका कोई चार्ज नहीं करती है। सौ रुपये आपको सिर्फ जनरल और ओबीसी लड़के के लिए चार्ज होता है, वह भी विकलांग को छोड़कर। फ़ी भी आपको जो है कंप्लीट कर लेनी है उस डेट तक। उसके अलावा सेंटर्स की बात करें, एग्जामिनेशन सेंटर जो भी सभी एग्जाम में सेंटर्स हुआ करते हैं, सभी जोन के हिसाब से सेंटर हुआ करता है, सेम टू सेम वही चीज़ है, कोई भी डिफर नहीं है। ऐसा नहीं कि इसके लिए कुछ अलग सेंटर बनाया गया या फिर कम है या ज़्यादा है, सेम टू सेम वही चीज़ है। आप जिस स्टेट से भर रहे हैं, आप जिस सेंटर से, रीजनल सेंटर से आते हैं उसकी जो सेंटर्स है उसमें भर सकते हैं आप। हाँ, लेकिन एक कंडीशन है कि आप जिस जोन में एक सेंटर लेंगे आपको कंप्लीट तीनों सेंटर उसी जोन में आपको लेना होता है। ऐसा नहीं है कि एक जो एक जो इलाहाबाद जोन में आप ले लिए और एक आपको दिल्ली जोन में लेना पड़ ले सकते हैं आप, ऐसा कुछ नहीं है। तो सेम ही तीन सेंटर आपको चुनने की इसमें आज़ादी मिलेगी और तीनों सेंटर आपको चुनना है अपने ही एक बोर्ड, एक ही जोन में। अब है स्कीम एग्जामिनेशन यहाँ पर की बात हम लोग करें, वह है कि यहाँ पर जनरल जो रीजनिंग है 50 क्वेश्चन 50 मार्क, जनरल अवेयरनेस है, इंग्लिश है, यानी कि कंप्लीट यह आपको 100 क्वेश्चन और 100 मार्क्स का एग्जामिनेशन होना है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। उसके अलावा यहाँ पर जो कुछ कुछ सिलेबस दिया गया है, टॉपिक्स वगैरह हैं, इसको आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं, नहीं तो आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके भी इसको आप पढ़ सकते हैं, प्रिंट आउट करके पढ़ सकते हैं या फिर सेव करके उसको पढ़ सकते हैं। इसके अलावा कुछ कुछ और चीज़ें हैं स्किल के लिए, लैंग्वेज में हिंदी इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए दिया गया 70, इसमें जो जो मिनट्स दी जाएगी 70 है और जो भी ड्यूरेशन है मिनट 70, इसका भी यहाँ पर दिखाया जा रहा है, यह स्टेनो के लिए है। और सबसे पहली बात मैं क्लियर यह कर दूं कि इस फॉर्म को भरेंगे कौन। इस फॉर्म को जो कि शॉर्ट हैंड जानते हैं, जो, जो कि स्टेनो का कोर्स किए हुए हैं, वह इसको भर सकते हैं। एग्जाम में तो कोई बैठ सकता है, कोई दिक्कत नहीं। एग्जाम पास करने के बाद आपको स्टेनो का टेस्ट होगा, उस टेस्ट में आप पास करेंगे तो आपको इसमें प्लेसमेंट मिलेगी। यदि आप उस टेस्ट को नहीं पास कर पाते तो आप वहीं से आउट हो जाएंगे। यानी कि एग्जाम में बैठने के लिए कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम में सर कोई बैठ सकता है, लेकिन स्टेनो का टेस्ट होना है, उसके बाद फिर उस टेस्ट में आपको क्वालिफाई करनी ही होगी। यहाँ पर मोड ऑफ सिलेक्शन है, तो सिलेक्शन का मोड यहाँ पर आप पढ़ लेंगे कि बिल्कुल एग्जाम है, एग्जाम के बाद आपको स्किल टेस्ट, जिसमें कि आपको स्टेनो का टेस्ट ली जाएगी, सी और और D दोनों के लिए आपको स्टेनो का टेस्ट लिया जाएगा। उस टेस्ट में यदि आप पास करते हैं तो then after paper verification है और तब जा कर के आपका इसमें सिलेक्शन है। तो मोटा मोटी तौर पर यहाँ पर हम जो भी चीज़ें हैं उसको मैं क्लियर कर चुका हूँ। जो चीज़ें हैं कि डेट कब से कब तक है, 22 अक्टूबर से 11 नवंबर तक डेट है। और एज क्या होनी चाहिए, एज आपको सी के लिए होनी चाहिए 30 वर्ष तक, 18 से 30, और D के लिए 18 से 27 होनी चाहिए। Then after फ़ी आपको हंड्रेड रुपीज़ लग रहा है, जो भी विकलांग है, एस सी एस टी और लड़की लोग के लिए ज़ीरो फी है। इसमें स्टेनो का टेस्ट होगा, एग्जाम पास करने के बाद स्टेनो का टेस्ट, उसके बाद आप इसमें प्लेसमेंट करेंगे। उसके बाद सिलेबस वगैरह के बाद बारे में भी हम इसमें जिक्र कर लिए हैं। तो इन सभी तमाम जानकारी जो भी चीज़ है यह काफ़ी है शायद आपके लिए इस फॉर्म को समझने के लिए। इससे विशेष जानकारी के लिए या तो आप नोटिफिकेशन मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, उसको डाउनलोड करके आप पढ़िए समझिए, नहीं तो मुझे कमेंट करिए, मैं आपको फिर से इसके बारे में आपको कमेंट रिप्लाई करके आपको जवाब दे दिया करूँगा। ठीक है, तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल हुआ होगा। यदि आपको आपके लिए हेल्पफुल हुआ है, आपको यह मददगार साबित हुआ आपके लिए, तो इस वीडियो को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, नोटिफिकेशन बेल दबाएं ताकि जो भी वीडियो मैं पब्लिश करूंगा तो आपको वो फटाफट सबसे पहले आपको मिले। और अपने दोस्तों को भी यह वीडियो का लिंक शेयर करें ताकि वह भी इन चीज़ों को समझ सके और इससे वाकिफ़ हो सके और अपने आप को अपडेट कर सके। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।